हम बात करें है आयोक की लास्ट टाइम हमने राधाकृष्णाना आयोक की बात की थी आज हम बात करेंगे मुदालियर आयोक की तो जो मेरा देश्य है वो है कि आपकी रिटेंशन पावर को बढ़ाना जब आप अपने एक्जाम को देने जाते हैं तब आपके माइंड में जो हाई-लाइटेट चीजे होती है आप वही चीजे अपने एक्जाम में लिख पाते हैं तो जब भी आप एड के एक्जाम देते हैं या किसी और टीचिंग अग्जाम देते हैं तो आपके माइंड में जो मेल हाई-लाइट्स है वो होना बहुत जरूरी है तो मेरा उदेश्य ह कि आपको जो मेंग पॉइंट्स हैं हर आयोग के वो समझाना और उनको लिखने के लिए आपको सक्षम बनाना तो आज हम बात करते हैं मुदालियर आयोग तो लेट्स स्टार्ट विदा मुदालियर आयोग मुदालियर आयोग जो है वो क्या कहता है कि मुदालियर आयोग जो ह वो जे सेकेंडरी एज़्वेशन कमीशन था, सेकेंडरी एजुकेशन के बारे में नोंने बताया था, वूह उच शिक्षा के बारे में उसने सारी सिफारिशन जो दी थी, और इसकी जो नियुक्ति थी, व 화 попогarm की और पर अध्यक्ष जो है, कि आपको कुलपती थे माद्रास इुनिवर्स्टी के यह आपर तियाद रखएगा कि अम कुलपती thể太agy ऑलकी योढ़ी चाद्र से थी उनका नाम भी याद रखेगा क्योंकि जो भी मात्धिमिक शिक्षा के जो भी आयोग्स होते हैं वो आपके जो competitive exam से उसमें भी पूछा जाते हैं तो कई बार इससे भी कोशिन बन जाता है कि कौन सदर्स से जो है वो इस आयोग में शामिल थे तो आपको सब के नाम एक बार बता देती हूं सबसे पहले हैं शिरीमती हंसा महता जे ए ता और जॉन क्रिस्टी यह इनके अधर्स अधर्स से थे अध्यक्ष के अलावा जो अधर्स अधर्स से है वो इनकी हायाबात की गई है उसके बाद इस आयोग के उदेश्य क्या है इस आयोग के जो में उदेश्य है वो क्या क्या है तो में जो फर्स उदेश्य है यह आप हम च क्या होती है means जब एक नागरिक या एक सीटीजन जो है अपनी समाजिक, अपनी समाजिक समाजिक विकास कर सके या देश फ्रेम की भावना जब इकसित करता है और वो είसामस्ता है कि हमारे देश संस्कृति क्या है कल्चर क्या है और उसके उननती के लिए जब काम करता है जब उसको देश के बारे में ग्यान होगा तभी वो देश के बारे में काम कर पाएगा तो में चीज है कि आपको अपने देश के बारे में भी जो है वो ग्यान देना है अपने नागरिकों को तो शिक Improvement of Vocational Efficiency, Improvement in Vocational Efficiency को हम ही कह सकते हैं, कि जो भी व्यावसाइक प्रशिक्षन है, तो शिक्षा में व्यावसाइक प्रशिक्षन भी दिया जाना चाहिए, विद्यार्थियों को, ताकि वो स्वाव लंबी बन सके, और देश की उन्नती कर सके, क्योंकि जब अजब तक वो दूस करना, व्यक्तित्व का विकास है, development of personality, development of personality, means हम जब शिक्षा के माध्यम से, रित्य, संगीत, हस्तकला, और बाकि सारी जो और प्रशिक्षन उसको दिया जाता है, या और कौशल उसको सिखाये जाते हैं, तो उससे बच्चे का जो विकास है, वो हो जाता है, तो उससे बच फौर्थ है, फौर्थ जो नित्रत्व का विकास है, यहां पर ये भी उदेश माना गया, कि हमें, मुदालियर आयोग ने कहा, कि हमें शिक्षा के मात्यम से, नित्रत्व की भावना का भी विकास करना चाहिए, ताकि जो छोटे-छोटे समूह हैं, या वर्ग हैं, या गाहो में, महलों में, जो छोटे-छोटे वर्ग बन जाते हैं, उनको भी नित्रत्व करने की भावना जो है, बच्चों के इंतर डालनी चाहिए, ताकि उनका भी पत्ध प्रदर्शन जो है, वो हो सके, तो ये चारो उद्देश्य जो है, मुदालियर आयोग ने बताए, आब हम होँ ने बताए कि सात साल की अबधी होनी चाहिए, इसमें जो तीन वर्ष की जो जूनियर मार्धध मिंग मिन्स जो मिडल एजुकेश्इं जो हम देते हैं, वो 6-8 में एक जिक्स तू 8 और जो हाय सेकेंडरी है उसका जो टाइम पीरेड होना चाहिए वो ग्यारा वर्से लेकर 17 वर्ष के बीच में बच्चों की जो ये आयो निधारित की गई है उसके बाद तीन साल का जो सनातक मतलब ग्रेजुएशन जो है वो तीन साल की उन्होंने बताई कि तीन साल की सनातक वाठगरम होना चाहिए बहु देशिये विद्धियाले कि बार में उन्होंने बताया कि जीए विद्धियाले के योगतान कर सकता है कि सी को ऊकर साइं किसी को पढ़ने में इंडरस्ट है, किसी को आर्ट्स में, किसी को साइन्स में तो उसी के अकॉर्डिक जो है बहु विकल्पी है या बहु देश्य विद्ध्याल्य की जो है स्थापना की जानी चाहिए। एकॉर्डिंग तुदा मुदालियर आयोग, यह बहुत इपॉर्टेंट है, बहुत कोशन बनते हैं, बहु देशे विद्धाले के उपर, उसके बाद जो में और एक और पॉइंट है, वो है प्रावधिक विद्धाले की बात दिनों ने की, सबसे पहले, मुदालियर आयोग नहीं बात की है, तो प्रावधिक विद्धाले है, टेक्निकल स्कूल्स हैं, वो भी खोले जाने चाहिए, फैक्टरियों के आसपास के इलाकों में, या कलकार भाने जहां पे खोले होते हैं, वहां पे उन इलाकों में, जो टेक्निकल स्कूल्स भी खोले ज जाने चाहिए ताकि उनको प्रशिक्षन के लिए आगे उन फैक्टरी या उन कलकार खानों में भीजा जा सके तो यह भी उन्होंने बात की थी टेक्निकल एजुकेशन बढ़ाने के लिए कैसे हम काम कर सकते हैं उद्योगों पर उद्योग शिक्षा टेक्स लगाना चाहिए उद्योगों पर ताकि उसे शिक्षा का प्रसाद हो सके अब हर चीज के लिए आपको आर्थिक जो आर्थिक जो आपको साहिता चाहिए होती हो कहां से आएगी तो वो टेक्स से आपके पास आ जाएगी उसके बाद है ग्रामेंड विद्यालों में जो क्रिशी शिक्षा का प्रबंद कराना चाहिए तो ग्रामेंड विद्याले जो है वहां पे क्रिशी शिक्षा क्योंकि जो ग्रामेंड में क्रिशी का बहुत जो व्यवसाय है वही चलता है तो वहां पे ऐसी अच्छी क्रिशी शिक्षा भी सिखाई जाने चाहिए विद्यालों में और वो ग्राम सावास विध्यालय के बात जो फितों तो अगर आपको मेरे आयोग पसंद आ तो प्ली, आप आपने comment box में comment लिखके बताईए वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और अगर पहली बार आप चैनल पे आए हैं तो आप चैनल को subscribe जरू कीजिएगा धन्यवाद